एक 20 साल के लड़के का संगर्स नितिन एक साधारन से गाउं में रहने वाला 20 साल का इवक था उसका गाउं हर्याली और प्राकृतिक सुन्दर्ता से भरा हुआ था लेकिन उहां के लोग सिक्षा और विकास से कोसो दूर थे नितिन का परिवार भी खेती किसानी पर निर्वर करता था आर्थिक तंगी के बावजूद नितिन के माता पिता ने उसे पड़ाई के लिए प्ररित किया और जितना होसे के उसका साथ दिया नितिन बच्पन से ही बहुत होसियार और महनती था उसके अंदर कुछ बड़ा करने का सपना था वो जानता था कि अगर उसे अपने और अपने परिवार की हालात सुधारनी है तो उसे कड़ी से कड़ी मैनत करनी होगी गाउं के प्राथमिक बिद्धले में उसने अच्छे अंग प्राप्त किये और गाउं में सबसे भुद्धिमान चात्रों में से एक बन गिया मैद्धमिक सिक्षा पूरी करने के बाद नितिन को सहर में एक कॉलेज में दाखिला मिला लेकिन अब समय सा थी पैसो की उसके पास कॉलेज की फीच और सहर में रहने का खर्चा उठाने के लिए पैसे नहीं थे उसने अपने माता पिता की हालत को देखते हुए खुद ही कोई रास्ता निकलने का फैसला किया उसने सहर में जाकर पार्ट टाइम नोकरी करने का निस्टरी किया सहर में आकर नितिन ने एक छोटी सी नोकरी ढून ली जहां उसे दिन में काम करना पड़ता और रात में पढ़ाई करने पड़ती थी यह समय उसके लिए बहुत कटीन था लेकिन उसने हार नहीं मानी उसने अपने संगस को पुरा करने के लिए हर संभब परियस किया काई बार उसे भूका पेट सोना पड़ा काई बार धकान सो चूर होकर भी उसने किताबे नहीं छोड़ी एक दिन उसकी मेहनत रंग लाई उसे कॉलेज में सबसे अच्छे अंक मिले और उसे एक प्रतिष्टित कमपनी में नोकरी का प्रस्ताव मिला यहां नितिन के लिए बह प्रतिक इस्तिदी को सुधारने में मदद की उसने अपने गाउं में भी सिक्चा का महत्वा समझाया और उहां के बच्चों को पड़ाई के लिए प्रेरित किया नितिन की कहानी हमें यह सिखाती है कि अगर हमारे अंदर कुछ करने के जूनून और मेहनत करने के लगन हो त अपने गाउं के बच्चों के लिए एक इस्कुल की इस्तावना की उसने यह सिवनिश्चित किया कि गाउं के बच्चों को अच्छे सिक्चक और बहतर सिक्चा मिल सके नितिन ने अपनी कमाई के एक बड़ा सा हिस्सा गाउं की तरिकी के लिए खर्च किया उसने गाउं मे बिजली, पानी और सड़कों की सुविधाओं को सुधारने का भी काम किया नितिन का मानना था कि अगर हर वक्ति अपने गाउं और समाज के विकास के लिए थोड़ सी भी मेहनत करेगा तो पूरे देश की तस्विर वदल सकती है उसने अपने साथियों और गाउं के लोगों को भी समाजी कारियों में भाग लेने के लिए प्ररित किया नितिन के परियासों का असर धीरे धीरे डिखने लगा गाउं में सिक्षा का अस्तर बढ़ा, लोग जागरुख होने लगे और विकास के रहा पर चल पड़े नितिन की कहानी उन सभी युगों को के लिए प्रिरना है जो आपने सपनों को पूरा करने के लिए संगर्स कर रहे हैं उसने ये साबित कर दिया कि अगर हमारे अंदर सच्ची लगन और मेहनत करने की चाहत हो तो हम किसी भी कठिनायों को पार कर सकते हैं और सपलते की उचायों को चूँ सकते हैं नितिन का जिवन ये संदेश देता है कि सपने सिप देखने के लिए नहीं होते हैं बलकि उन्हें पूरा करने के लिए मेहनत और संगर्स करना पड़ता है नितिन की इस प्रेरणा दया कहानी ने पूरे गाओं में एक नहीं उर्चा भर दी उसके संगर्ष और सफालते की कहानी हर जगह चर्चा का बिसाई बन गई लोग उसे आदर्स मानने लगे ओर उसकी तरह मेहनत कने की प्रेरणा लेने लगे नितिन ने यह भी समझा कि सिक्चा ही वह रास्ता है जो किसी भी समाज को अंधिकार से परकास की और ले जा सकता है उसने सिक्चा के महतों को हर किसी तक पहुँचाने का संकल्ब लिया और अपने जीवन का उद्ध्य से बना लिया नितिन की यह कहानी हमें यह सिखाती है कि कठिनेयों के बाभ जूद अगर हम अपने लक्ष के परति समर्पित रहते हैं तो कोई भी हमें सपल होने से नहीं रोक सकता नितिन का संबर्स और सपालता की यह कहानी उस बैक्ती के लिए प्रेरना है जो आपने जीबन में कुछ बड़ा करना चाहता है और समाज में साकरातमक बदलाव लाना चाहता है तो दोस्तो आज की कहानी यही तक समाप्त होती है आपको यह कहानी कैसे लिए कॉमेंट सेक्षन में जोरूर बातना और ऐसे ही आगे इंस्परेशनल कहानी सुने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राप कर सकते हैं मिलते हैं एक नई सांदार वीडियो के साथ तब तक के लि बाइ बाइ जये हिन